हाय फ्रेंड्स, UP Ka Tadka चैनल में आपका स्वागत है।
आज हम बनाएंगे आलू के एकदम फूले फूले पराठे। तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। तो फिर चलिए आलू के पराठे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम दो छोटी चम्मच जीरा और आधा छोटी चम्मच हींग लेंगे। अब हम बेलन की सहायता से जीरा और हींग को दरदरा पीस लेंगे। इस तरीके से जीरा और हींग को पीसने से इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। आप चाहें तो इसको मिक्सी की सहायता से भी पीस सकते हैं, लेकिन बेलन की सहायता से पीसने से जीरा और हींग की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। तो ये देखिए, मैंने जीरा और हींग को दरदरा पीस लिया है। अब हम एक बड़े बर्तन में 400 ग्राम गेहूं का आटा लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे जीरा और हींग, जिसको हमने पहले से ही दरदरा पीस कर रखा था। दरदरे पिसे हुए जीरा और हींग का आधा हिस्सा हम अभी डालेंगे और बाकी बचा हुआ हिस्सा हम आलू की स्टफिंग बनाने में डालेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका बहुत ही सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो आलू का Paratha बनाने में हमें जिस बात का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है वो है आटा लगाना। आटे को हमें बिल्कुल सॉफ्ट लगाकर तैयार करना है। तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका बिल्कुल ढीला आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आटा कितना सॉफ्ट लगाकर तैयार किया है। मैं आपको इसको पास से दिखाती हूँ। आटा जितना सॉफ्ट या ढीला होगा, पराठे हमारे उतने ही फूले फूले बनकर आएंगे और पराठे बेलने में फटेंगे भी नहीं। तो पराठे के लिए आटा लगकर तैयार है। अब हम इसको 20 मिनट के लिए ढककर रख देंगे, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। अब हम प्रेशर कुकर में 1 केजी आलू लेंगे और इसमें आधा ग्लास पानी डालेंगे और इसको मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 सीटी लगाएंगे। फिर गैस की फ्लेम को धीमा करके इसको 7 से 8 मिनट तक पकने देंगे। 7 से 8 मिनट के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और फिर प्रेशर कुकर की गैस को आराम से निकलने देंगे। तो आप देख सकते हैं इधर हमारे आलू भी अच्छे से उबल गए हैं और ये उंगली से दबाने पर आसानी से दब रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा, आलू को हमें एकदम सॉफ्ट उबालना है। अब हम इन गर्म आलूओं को ही छीलकर आलू मैशर से इनको मैश कर लेंगे। अगर हम आलू को ठंडा करके छीलेंगे तो ये अच्छे से मैश नहीं होंगे और इनमें बीच-बीच में गुठलियाँ रह जाएंगी। तो इनको हम गर्म ही छीलकर आलू मैशर से मैश कर लेंगे। गर्म आलूओं को मैश करके जो स्टफिंग बनती है उसकी बात ही कुछ और होती है। तो ये देखिए, मैंने सभी आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसको ठंडा कर लेंगे। अगर ये गर्म रहेगा तो इसमें नमक मिलाने पर ये बहुत ही गीला सा हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, हमें इसको बिल्कुल ठंडा कर लेना है। तो मैश किए हुए आलू हमारे बिल्कुल ठंडे हो गए हैं।
अब हम इसमें बचा हुआ दरदरा पिसा हुआ जीरा और हींग डालेंगे और साथ में डालेंगे चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटी हुई हरी धनिया और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और आधा छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं इसको हाथ की सहायता से मिक्स कर रही हूँ, आप चाहें तो इसको स्पून से भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन हाथ की सहायता से मिलाने से सभी चीज़ें बराबर और अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। तो पराठे के लिए स्टफिंग भी तैयार है। तो अब हम इतनी बड़ी आटे की लोई लेंगे और इस पर सूखा आटा लगाकर इसको गोल कर लेंगे। अब हम इसको बेलन की सहायता से बेल लेंगे। अभी हम इसको थोड़ा सा छोटा ही बेलेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसको इतना छोटा बेल लिया है। अब हम इसको इस तरीके से हाथ पर उठा लेंगे और चम्मच की सहायता से इसके बीच में स्टफिंग को रखेंगे। स्टफिंग आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। मैं थोड़ी सी स्टफिंग को ज़्यादा रख रही हूँ। अब हम इसको इस तरीके से घुमाते हुए कवर करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आटा हमारा सॉफ्ट है तो ये अच्छे से स्प्रेड होता जा रहा है और स्टफिंग को कवर करता जा रहा है। अगर आपका आटा टाइट होगा तो वो बीच से फट जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, आटा को हमें सॉफ्ट लगाकर ही तैयार करना है। अब हम इसको ऊपर से अच्छे से कवर कर देंगे और इसको हल्के हाथों से दबाएंगे। अब हम फिर से इस पर सूखा आटा लगा लेंगे और इसको रोलिंग बोर्ड पर रखेंगे और हल्के हाथों से इसको प्रेस करते हुए दबाएंगे। हम इसको हाथों से हल्के से प्रेस करते हुए लंबा कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसको हाथों की सहायता से ही आधा बेल लिया है। अब हम बेलन की सहायता से इसको बेलेंगे। हमें बेलन को ज़्यादा टाइट नहीं चलाना है। हम पराठे पर बेलन को हल्के से रोल करते हुए बेल लेंगे। तो ये देखिए, Paratha मैंने अच्छे से बेल लिया है और इसको इतना बड़ा बेला है। अब हम पराठे को सेकेंगे। इसके लिए तवा को गर्म करेंगे। तवा जब हमारा हल्का सा गर्म हो जाए तब हम इसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, जब भी हम पहला Paratha सेकें तो तवा पर ऑयल को अच्छे से लगा लें। इससे Paratha हमारा तवा पर चिपकेगा नहीं। और इस पर पराठे को डालेंगे। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। एक से दो मिनट के बाद हम पराठे को पलट देंगे। ध्यान रखिएगा, अभी हमें गैस की फ्लेम को तेज़ नहीं करना है। अब हम एक बार फिर पराठे को पलटेंगे और इसकी इस साइड पर हम ऑयल को अच्छे से पराठे पर लगाएंगे। ध्यान रखिएगा, स्टफिंग वाले पराठों पर ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, तो मैंने ऑयल को इस पर अच्छे से लगा लिया है। अब हम पराठे को पलट देंगे और इसकी दूसरी साइड पर भी ऑयल को लगा लेंगे।
एक बार फिर हम इसको पलट देंगे। अब हम गैस की फ्लेम को धीमा कर लेंगे। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग पराठे को क्रिस्पी कर सकते हैं। आप इस पराठे को हरी धनिया की चटनी, सॉस और चाय के साथ सर्व करें। आप इसको सब्जी के साथ भी खा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।